पिनाश एक तरफ तो आज जी सीजम कोट में कस्टरडी रिमान को लेकर सुनवाई हो नहीं है लेकिन दूसरी तरफ लगातार पोलिस उन सवालों के जबाद ढूडने की कोशिश कर रही है जो जीवात्याकांट से जुड़े हुआ है फिर वो नेपाल कनेक्शन की बात हो या पर अदालत में कोट परसर में किन लोगों ने रेकी की थी कौन कौन लोग विजयादों के साथ में मौजूद थे उसमें विरोधा भास साथ तोर पर देखा जा सकता है और यहीं वज़ा है कि पुलिस ने कस्टेडी रिवांड के लिए सीजेम कोट में अरजी दी थी जिस पर आज सुनवाई होनी है लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो इस केस से जुड़े जो तमाम तथ्य हैं उ इस बात की संभावना है कि वहां के लोगों से भी इस बारे में जानकारी जुटाई जा रही है एक चीज़ आपको और बता दें कि बिहार में भी एक टीम गई हुई है क्योंकि जो विपन जिस विपन का इसके इस्तमाल किया गया था कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं उसमें एक बिहार कनेक्शन है तो उस चीज को भी उस पॉइंट को भी पुलिस खंगालने की कोशिच कर रही है और साथ ही में देखिए पुलिस दरसल इस बात का भी पता लगाने की कोशिच कर रही है कि जब इस सत्यकान को अंजाम दिया गया लखनव कोट परिसर में तो क्या वह लेकर पुलिस की जाँच तेजी के साथ आगे बढ़ रही है अलाकि पुलिस के पास कई ऐसे सवाल है जिसका जवाब आना बाकी है लेकिन माना जा रहा है कि जल्द ही सत्यकान कान से जुड़े कुछ और और अहम खुला से जल्द हो सकती